हेलो फ्रेंड्स, इस आरध्य पियाली, मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे आप ओपन शॉट वीडियो एडिटर में पिक्चर इन पिक्चर या वीडियो ओवरले कहते हैं कर सकते हैं अगर आप यूटूब पर रियक्शन वीडियो बनाना चाहते हो तो मेरा ये वीडियो आपके लिए ही है तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स, वीडियो ओवरले करने के लिए हमें दो वीडियो चाहिए तो आईए हम दो वीडियो को पहले इंपोर्ट कर लेते हैं अब हम इन वीडियो को टाइम लाइन पे लेगाते हैं हम लोवर वाले ट्रैक पे वो वीडियो रखेंगे जिसको हमें फुल स्क्रीन पे चलाना है और अपर वाले ट्रैक पे हम वो वीडियो रखेंगे जो की हमें ओबर ले करना है जो कि हमारा Small Screen पे PLAY होगा मैं एक बार यह दोनों वीदियो आपको Play करके दिखाती हो यह मेरा वो वीदियो है जो कि मैं Overlay करने वाली हूँ जो कि मेरा Small screen में प्ले होगा और यही मेरा वो वीदियो है जो कि मैं फुल स्क्रीन में प्ले होगा आप देखी सकते हैं मेरा अपर वाला जो वीडियो है मेरी लोवर वीडियो से थोरा सच होता है तो सबसे पहले मैं इन दोनों को सेम कर लेती हूँ मैं लोवर वाले वीडियो पे गई राइट लिक किया और स्लाइस की प्लेप साइड अब देखिए मेरी दोनों वीडियो सेम साइज के हो गए है हम जब वीडियो ओवर ले करते हैं हमें एक चीज का ध्यान दखना चाहिए कि हमारा जो करसर है वो at the starting of the clip होना चाहिए so that हम जो भी effect डाले वो पूरे वीडियो पे apply हो जाए आज मैं आपको वीडियो ओवर ले करने का तीन तरीके दिखाने जा रही हूँ जो पहला तरीका है और जो सबसी easy है वो ये है कि आप अपर वाले track के वीडियो पे क्लिक करें राइट लिक करें ले आउट पे जाए और आपको ले आउट पे बहुत सारी options देख जाएंगे इसमें से आपको जो चूस करना है जहां आपको वीडियो प्लेस करना है वो option आप चूस कर लीजिए मैं तॉप राइट चूस कर रही हूँ ये देखिए मेरा जो ओवरले वाले वीडियो था वो तॉप राइट पे जाके दी पोजिशन हो गया है फ्रेंज ये सबसे easy तरीका है और जादा ता लोग इसी तरीके को ही यूस करते हैं मैं आपको एक बर वीडियो प्ले करके दिखा रही हूँ मैं ये हमारा फर्स वीडियो को यहां से रिमूब कर रही हूँ और मैं इसे दुबारा टाइम लाइन पे ले आती हूँ हमारा जो दूसरा तरीका है वो है वीडियो को ट्रांस्फॉर्म करना राइट क्लिक करें ओन वीडियो ट्रांस्फर्म करें ये देखिए फ्रेंस पूरे वीडियो के चारो तरफ ब्लू दॉट्स आ गए हैं अब हमें उस ब्लू दॉट्स को इस तरीके से आप ड्रैक करके अपने हिसाब से अपने मन मुताबिक इसको आप साइज दे सकते हैं ये अब मैं आपको तीसरा तरीका बताने जा रही हूं मैं वीडियो में राइट लिक कर रही हूं प्रापर्टीज में जा रही हूं ये देखिए आप स्केल एक्स को इस तरीके से एज़स कर सकते हैं और स्केल एक्स को स्केल वाई को भी आप इस तरीके से ही एज़स कर सकते है अब आपका जो वीडियो है वो at the center position पे है तो हमें अपना वीडियो center पे तो नहीं चाहिए तो हम इसको इस तरीके से adjust करके जहां चाहें वहाँ place कर सकते हैं मैं इसको top right पे place करने की कोशिश कर रही हूँ friends मैंने scale x and scale y को इस तरीके से taps को adjust किया था अगर आप चाहें तो manually भी इस तरीके से value डाल सकते हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एक बार आपने वीडियो को अगर कहीं पे place कर लिया है तो उस जगह के अलावा आप वीडियो को कहीं और नहीं ले जा सकते ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैं इस वीडियो को from top right से मैं इसे bottom left में लेके जाने की खुशिश कर रही हूँ मैं चाहती हूँ कि मेरा वीडियो यहां तक top right में रहे उसके बाद में वो दीरे दीरे bottom left में आ जाए तो उसके लिए मैं right click कर रही हूँ transform में जा रही हूँ और इस वीडियो को drag करके मैं bottom left में लेके आ गई हूँ अब मैं इस वीडियो को चाहूँ तो वीडियो का size भी मैं increase कर सकती हूँ यह देखिए मैं आपको एक बड़ यह video प्ले करके दिखा देती हूँ यह देखिए यह देखिए friends यह देखिए friends मेरा वीडियो ना सिफ यहां से move हुआ बलकि इसका size भी increase हो गया है कई बार हम ऐसा चाहते हैं कि हमारा जो overlay वाला जो वीडियो है वो पहले तो full size में चले और उसके बाद वो दीरे दीरे small size में आ जाए तो सबसे पहले तो हम उस position को choose कर लेते हैं जहां पर जाके हमारा वीडियो small size में आएगा right click करके properties में आ जाती हूँ properties में again में scale x और scale y में जाऊंगे friends मैंने location x और location y और scale x और scale y इन चारू tabs में 0.33 का value डाल दिया है आईए friends देखते हैं हम जैसा चारे हैं क्या वीडियो में वो effect आया है के नहीं यह देखे friends वीडियो पहले full screen में चला और अब यहां पर small screen में वो play हो रहा है अब मैं चाहते हूँ कि यहां से मेरा वीडियो again full screen में आ जाए मैं सबसे पहले end of the video आ गई और यहां पर आके मैंने scale x और scale y में 1.00 डाल दिया है और वैसे ही मैं location x और location y में भी इनका जो original value है जो कि है 0.00 डाल रही हूँ अब मैं वहां जा रही हूँ जहां तक मुझे overlay video small screen में चाहिए और scale x और scale y में मैंने value डाल दिया है 0.33 जो कि उसकी small size की value थी और location x और location y में भी मैंने value डाल दिया है 0.33 जो कि उसकी इस location की value है friends मैं आपको दुबारा से यह video play करके दिखा रही हूँ कि जो effect हम चाह रहे हैं क्या वो effect इस video में आया है या नहीं यह देखिए वीडियो यह वाला effect तो फ्रेंस आमने देखा था आ गया है यह देखिए फ्रेंस यह video दुबारा से resize हो गया friends I hope आपको मेरा video अच्छा लगा आज के लिए इतना ही मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में till then stay healthy and safe इतना ही कि अज्फा लिए